नमस्कार, आप देख रहे हैं लोकसभा चुनाव पर हमारा खास शो बैटल 2024 और मैं हूं आपके साथ परवीन। 2024 लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र की 48 सीटों की भूमिका काफी खास होने वाली है। महाराष्ट्र में पांच चरणों में चुनाव होगा, जिसको लेकर बीजेपी गठबंधन यानी महायुति ने अपनी कमर कस ली है। लेकिन सीट शेयरिंग पर इंडी गठबंधन में अभी भी कई पेच फंसे हैं। सीट शेयरिंग पर सबसे बड़ा टकराव Congress और उद्धव गुट वाली शिवसेना के बीच है और एक सीट पर तो ये विवाद इतना ज्यादा बढ़ गया कि Uddhav Thackeray ने तो ये तक कह दिया कि अब सीट शेयरिंग पर बात साल दो हज़ार उनतीस के लोकसभा चुनावों में होगी। Congress उद्धव गुट के इस रवैये से नाराज है। वहीं Sanjay Raut अभी भी 48 सीटों पर MVA गठबंधन की जीत का दावा कर रहे हैं। तो Sanjay Raut के इस दावे में है कितना दम, इसी पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव कुमार। आप दोनों का स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
Sanjay Raut ने दावा किया है कि महाराष्ट्र में इस बार 48 की 48 सीटें MVA गठबंधन जीतेगा।
देखिए, अगर दावे से ही चुनाव के नतीजे तय हो जाएं तब तो कोई भी कुछ भी दावा कर सकता है, तब तो राहुल गांधी की सरकार बन जाए। अभी राहुल गांधी यही दावा कर रहे हैं। तो ये जो Sanjay Raut का जो दावा है, ये दरअसल एक प्रेशर पॉलिटिक्स है। जहां ये लोग रहता है वहीं पे ये लोग दादागिरी के हिसाब से लोग राजनीति करते हैं। और यही दिक्कत है कि आप भारतीय जनता पार्टी में थे, यहां दादागिरी चली नहीं, लेकिन फिर भी आप लोगों को इतना मान सम्मान भारतीय जनता पार्टी ने इसलिए दिया क्योंकि ये पार्टी कोई Uddhav Thackeray की पार्टी नहीं थी, ये हिंदू हृदय सम्राट Balasaheb Thorat की पार्टी थी। और उनके सम्मान की वजह से भारतीय जनता पार्टी ने इस तरह के उद्दंड एलिमेंट्स को जो है बर्दाश्त किया। आपको मैं बस एक कहानी बता दूं। पिछली बार जब लोकसभा के चुनाव हो रहे थे, जब इन लोगों का गठबंधन था, तो कोई भी बातचीत होती थी तो अमित शाह को कहा जाता था कि भाई आप मातोश्री जहां उद्धव रहते हैं वहां आप जाएंगे। ये कभी कहीं मातोश्री से बाहर ही नहीं निकलते थे। ठीक वही स्टाइल जो Balasaheb Thorat का था। और जब देवेंद्र फडणवीस के साथ वो जाते थे तो जो मीटिंग अंदर होती थी कमरे में, जहां Balasaheb Thorat बैठते हैं, उस कमरे के बाहर एक कमरा है, देवेंद्र फडणवीस को वहीं पर रोक दिया जाता था। एक बार नहीं, दो बार, तीन बार इस तरह की घटना घटी। अमित शाह पार्टी के लिए, विचारधारा के लिए, प्रधानमंत्री मोदी के लिए ये अपमान सहते रहे।
अब मैंने ये एग्जाम्पल इसलिए दिया क्योंकि आज Congress पार्टी को और Sharad Pawar को इसी तरह से अपमानित कर रही है ये Uddhav Thackeray की शिवसेना। तो ये तो टेस्ट इनको लेना पड़ेगा। लेकिन दावे की जहां तक बात है, ये पिछली बार 17 सीट जीत के आए थे। इनका जो टोटल जो करंट सर्वे बता रहा है उसमें 2-3 सीटें भी निकल जाए तो इनको धन्यवाद देना चाहिए शिव सैनिकों का, जो अभी तक Balasaheb Thorat के रिस्पेक्ट में Uddhav Thackeray की पार्टी को वोट कर रहे हैं। अदरवाइज इस पार्टी को तो सिर्फ चीफ मिनिस्टर बनने के चक्कर में गर्त में डाल दिया। तो खैर, ये तो मेन महाराष्ट्र की राजनीति के ये आउटस्कर्ट्स में चले गए हैं, ये बात नतीजों से तय होगा। लेकिन रही बात भारतीय जनता पार्टी और जो पॉलिटिकल सिचुएशन है, सर्वेस बड़ा कंफ्यूजिंग है, अलग-अलग आंकड़े आ रहे हैं। लेकिन जो एक बात जो समझ में आ रही है, जिस तरीके से पूरे देश भर में प्रधानमंत्री मोदी की लहर है, उस लहर में बहुत सारी कमियां और भारतीय जनता पार्टी की बहुत सारी गलतियां जो पिछले 2-3 सालों में हुई है महाराष्ट्र के अंदर, उसको बाकायदा बराबर कर लिया जाएगा। यह सिर्फ और प्रधानमंत्री के कैंपेन के ऊपर निर्धारित होगा। और अगर प्रधानमंत्री मोदी ने जमकर महाराष्ट्र के अंदर कैंपेन किया तो ये भारतीय जनता पार्टी, ये एनडीए आराम से 40 टू 45 सीट्स तक पहुंच सकती है। यही वहां का मूल्यांकन है।
राजीव जी, Congress के बड़े नेता महाराष्ट्र में छोड़ चुके हैं पार्टी या छोड़ने का मन भी बना रहे हैं कई नेता अभी भी अंदर खाने, लेकिन उसके बावजूद बार्गेनिंग में Congress काफी ज्यादा यहाँ पर दबाव बना रही है और सीट शेयरिंग पर बात नहीं बन पा रही है। तो ऐसे में MVA के समीकरण क्या पूरी तरह से बिगड़ चुके हैं?
देखिए, बिगड़े हुए तो हैं। अभी जैसे Sanjay Raut की बात आप कर रही थी, Sanjay Raut को Uddhav Thackeray ने सांगली भेजा, एक लोकसभा क्षेत्र है जहां पर ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है कि Congress और Sharad Pawar के जो NCP हैं, उधर Uddhav Thackeray की शिवसेना, ये तीनों पार्टियों के कार्यकर्ता बाहर प्रचार के लिए नहीं निकल रहे हैं, क्योंकि वहां पर Uddhav Thackeray ने पहले उम्मीदवार घोषित कर दिया, उसके बाद Congress ने उम्मीदवार घोषित कर दिया। अब Sanjay Raut को जिम्मेदारी मिली हुई है उस लोकसभा क्षेत्र की, और वहां जाकर समझा रहे हैं, Congress के नेताओं से मिल रहे हैं कि किसी तरह से अपने उम्मीदवार को विड्रॉ करने के लिए कह दो। उम्मीदवार कोई छोटा मोटा नहीं है। वसंत दादा पाटिल जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके थे, वहां के मुख्यमंत्री रहे, जिनको धोखा देकर Sharad Pawar ने वहां की सत्ता हथियाई थी, उनके पोते ये जो विशाल पटे-, पाटिल हैं वो वहां से उम्मीदवार Congress के हैं और ये लोग आमने सामने खड़े हैं। वहां पर Sanjay Raut की मुलाकात होती है विश्वजीत कदम से, जो वहां पर एमएलए हैं Congress के, और उस मुलाकात के दौरान उन्होंने साफ तौर पर कह दिया सॉल्यूशन नहीं निकल रहा है, हमारे कार्यकर्ता Congress की बात सिर्फ नहीं कर रहे हैं, आपके शिवसेना के कार्यकर्ता हो या NCP के, कोई बाहर निकल नहीं रहे हैं प्रचार के लिए कि हम किसके लिए प्रचार करें। प्रचार करते हैं तो दूसरा नाराज होगा। कंफ्यूजन की ऐसी स्थिति है कि ये सीट अब भूल जाइए, भारतीय जनता पार्टी पहले यहां पर स्ट्रगल कर रही थी, अब पूरी तरीके से जीत चुकी है। ये एक सीट का उदाहरण है, ऐसे ऐसे कई सीटें हैं जहां पर ये लोग इस स्थिति में हैं कि महाराष्ट्र के अंदर चुनौती ही खत्म हो चुकी है एनडीए की। और वहां पर जिस तरीके से Sharad Pawar हैं जो गेम कर रहे हैं, उनसे तो लगता है कि Congress को भी धोखा देंगे और Uddhav Thackeray को पहले ही वो उंगलियों पर नचाते रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में Sharad Pawar अपनी राजनीति नहीं कर रहे, वो भविष्य की राजनीति देख रहे हैं। उनको तो लग रहा है चुनाव के बाद अगर उनकी बेटी सुप्रिया सुले हार गई, क्योंकि हारने की संभावना ज्यादा है, तो उसके बाद चुनाव खत्म होगा, भतीजों को भी समझा लेंगे, फिर से यू टर्न लेंगे, सोनिया गांधी उधर गई, यहां मोदी कैबिनेट में भेज देंगे, कहीं ना कहीं से जुगाड़ करके सुप्रिया सुले को महाराष्ट्र की राजनीति सौंप देंगे NCP की अजीत पवार को।
जी डॉक्टर साहब, संजय निरुपम का जाना यहाँ पर Congress के लिए एक बड़ा सेटबैक माना जा रहा है, बहुत बड़ा डेंट महाराष्ट्र में, और इसका जो दबाव है यहाँ पर Uddhav Thackeray भी बना रहे हैं और Sharad Pawar भी बना रहे हैं, तो कितना बड़ा खामियाजा है यहाँ पर Congress के लिए?
देखिए, मैं इधर उधर की बातें नहीं करूंगा, सीधी बात भाई, तीन चार लोग हैं Uddhav Thackeray के परिवार में जो राजनीति में दखल रखते हैं। Uddhav Thackeray भी, उनकी पत्नी भी और उनके बेटे आदित्य ठाकरे। अगर राजनीति में जैसा वो दावा करते कि हम तो शेर हैं, तो शेर तो पीछे से अटैक नहीं करता है, सामने से धावा बोलता है। इन तीनों को मैदान में उतरना चाहिए था अगर पार्टी बचानी थी तो। क्या हिम्मत कर पाएंगे वो कि तीनों लोग अलग-अलग कंस्टिट्यूएंसी से चुनाव लड़े? वो चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, यही सबसे बड़ा वीक पॉइंट है, सबसे बड़ा वीक पॉइंट। इसका मतलब यह है कि वो अपने आप को बचा करके रख रहे हैं कि अगर हार गए तब तो पूरी तरीके से उनका सब कुछ खत्म हो जाएगा।
जीतने की स्थिति में वो है नहीं, तो आप क्या कर रहे हो? आप निगोशिएशंस के स्तर पे, देखिए बात बहुत ही सिंपल है, शिवसेना टूटी, NCP टूटी, और दोनों लोग वो कहते भाई मूंछ पे ताव देकर के कह रहे थे कि हम फिर से संगठन को खड़ा करें, हम महाराष्ट्र के हर इलाके में जाएंगे और ये लोग जो गद्दार हैं उसके खिलाफ हम सारे शिव सैनिकों को इकट्ठा करेंगे। ये कहा था Sharad Pawar ने भी यही कहा था कि कोई बात नहीं। और उसमें तो एक बारिश वाली तस्वीर भी आ रही थी कि वो बारिश में है और वो अहमदनगर के आसपास की तस्वीर थी कि जिसमें वो लोगों से मिलजुल रहे हैं। लोगों को लगा, और मैं देखा दिल्ली में बहुत सारे लोग जो बोले ये तो रिवाइव कर लेंगे, Uddhav Thackeray भी प्रचार प्रसार कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। क्या हुआ इन तमाम दावों का? सारे दावे जो है वो हवा हवाई हो गए। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो इंडी अलायंस है, Uddhav Thackeray half, Sharad Pawar one third, Congress party अपनी गलतियों की वजह से हाफ। आप देखिए कि किस तरीके से आपकी टीम ही पूरा नहीं हो रही है। और यहां मुझे ताज्जुब होता है, बहुत सारे लोग यहां पे ये कह रहे हैं कि नहीं बड़ा टफ इलेक्शन होने वाला है। भाई कहां से टफ होगा? राजीव ने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया कि किस तरीके से, चाहे वो बिहार हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, महाराष्ट्र हो या देश का कोई भी राज्य हो, ये जो स्टेज पे आकर के बड़े बड़े नेता हाथ हिला करके वो तस्वीरें छपवा लेते हैं और सोचते हैं कि भाई अलायंस हो गया, ये इतना सिंपल नहीं है। अलायंस तभी वो कारगर साबित होता है जब आपके वर्कर, आपके लोकल लीडर्स, आपके कार्यकर्ता, आपके वोटर्स आपके उस अलायंस के साथ एग्री करते हैं। आप कर लीजिए मातोश्री में बैठ करके जो भी फैसला लेना है फैसला ले लीजिए, लेकिन जिसने आपको पिछली बार लोकसभा चुनाव में वोट दिया, क्या वो आज आपके साथ है? क्या आपके कहने पे वो NCP को वोट करेगा? नहीं करेगा। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या जिससे इंडी गठबंधन जूझ रही है। लेकिन Congress पार्टी के लिए एक चीज तो कहना पड़ेगा कि Congress पार्टी की रीढ़ की हड्डी जो है वो सड़ गई है।
राहुल गांधी के वो उसको कह सकते हैं ना एकदम पैथोलॉजिकल हेट की वजह से कि प्रधानमंत्री मोदी को जो घृणित घृणा करते हैं उसकी वजह से Congress पार्टी हर राज्य में इतना सारा इन लोगों ने कॉम्प्रोमाइज कर लिया कि इनके एग्जिस्टेंस के ऊपर ही सवाल खड़े हो गए।
जी राजीव जी, यहाँ पर बीजेपी पर भी महाराष्ट्र में बड़े आरोप लग रहे हैं। जिस तरह से अजीत पवार के साथ गठबंधन किया, उन पर भ्रष्टाचार के आरोप थे। इधर एकनाथ शिंदे या अशोक चौहान जिस तरह से उनकी पार्टी में Congress से बीजेपी में शामिल हुए, तो ये जो सवाल उठाए जा रहे हैं, क्या यहाँ पर महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार के मुद्दे पर बीजेपी दबाव में रहेगी?
देखिए, भ्रष्टाचार और ये जो सिलेक्टिव तरीके से कुछ नेताओं का नाम लेकर कुछ ऐसे मीडिया हाउसेस खबर करती है, जैसे इंडियन एक्सप्रेस में एक रिपोर्ट छपी कि ऐसे 25 नेता जिनके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप थे वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए, लेकिन ये नहीं कहा गया कि ये नेता जिनके ऊपर कोई आरोप नहीं थे वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए। क्या आरोप थे ज्योतिरादित्य सिंधिया के ऊपर, कौन से भ्रष्टाचार में शामिल थे, वो भी तो भारतीय जनता पार्टी में आए, उनका नाम नहीं लिया जाएगा। जितिन प्रसाद, आरपीएन सिंह, इन लोगों का नाम नहीं लिया जाएगा। अगर आदर्श सोसाइटी घोटाले में अशोक चौहान के ऊपर आरोप था तो क्या ये 15-18 सालों में वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए, या फिर 15-18 सालों में उन्हें कितनी बार जेल जाना पड़ा? आरोप है, जांच हो रहा है। और पीएम मोदी ने भी यह साफ तौर पर कहा है, हमारी पार्टी के भी नेता जो सालों से पार्टी में हैं उसके खिलाफ भी आरोप साबित होगा तो हम किसी भी एजेंसी को यह नहीं कह रहे उसके खिलाफ जांच न करो, भ्रष्टाचार से कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। और यहां पर चुनाव प्रधानमंत्री बनाने का है, सांसद बनाने का चुनाव नहीं होता है कि लोकल सांसद सिर्फ बना दिया गया किसी को। अजीत पवार की पार्टी और अजीत पवार, अजीत पवार के साथ भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन है। Sharad Pawar के ऊपर भी भ्रष्टाचार के आरोप है, तो क्या Sharad Pawar भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए या गठबंधन कर लिया? ये जो बनाने की कोशिश की जा रही है, तरीके डेवलप किए जा रहे हैं कि कोई ना कोई आधार बनाओ कि मोदी को भ्रष्टाचार के साथ जोड़ सके, लेकिन वो होने वाला नहीं है। महाराष्ट्र में इस बार भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन को 45 प्लस सीटें मिलने वाली है, क्योंकि इस बीच महाराष्ट्र की सियासत में बड़ा बदलाव आ चुका है। जैसा कि NCP, जैसा कि शिवसेना, ये सब टूटी हुई है और जो बची हुई शिवसेना और NCP है Sharad Pawar या Uddhav Thackeray के साथ, उसका आधार नहीं है। Congress के हर क्षेत्र के बड़े नेता पार्टी छोड़ रहे हैं। मुंबई में संजय निरुपम, मिलिंद देवड़ा, लातूर का पूरा रीजन लेकर चले आए हैं अशोक चौहान, अभी और कुछ लोग आएंगे ही। तो ऐसे में इन लोगों के लिए इस बार चुनौती बनना ही कठिन है, चुनाव जीतने की तो बात छोड़ दीजिए।
महाराष्ट्र पर इस सटीक विश्लेषण के लिए आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद।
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 महाराष्ट्र में पहले चरण में 48 में से 5 सीटों पर 19 अप्रैल को वोट डाले जाएंगे, लेकिन सीट शेयरिंग पर MVA में अब तक बात नहीं बनी है, जिससे साफ है कि Sanjay Raut का दावा सिर्फ दावा रहने वाला है और महायुति गठबंधन राज्य में फिर बाजी मार लेगा। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।